आज की इस विडियोबं में आपके साथ चार बैकलिंक साइट शेयर करने छारही हूँ चारो की चारो बैकलिंक साइट सेंगे वब्साइट सेड़क बाग लिंक अचीब हो जाएगा तो इनको आप बहुत नाचरल वे में यूज कीजिए गा नाचरल वे में अपना एक प्रोफाइल फोटो लगाना प्रो नाचरल वे में अपना जो है इसमें टाइटल डिस्क्रिप्शन को अड़ करना और ताकि आपका जो यहां पर बैक लिं हम स्टार्ट करते हैं आज की जो फर्स वेबसेट है पर्स वेबसेट और गनिक ट्राफिक आप देख सकते हैं 4.5 मिलियन है और 66 परसेंट ट्राफिक जो है वो यूज से और 9 परसेंट आप जो है इंडिया से तो इस वेबसेट पर प्रोफाइल क्रेट करना आपके लिए ब इसका बिल्कुल भी नहीं है स्पाम स्कुर इसका ओनली वन परसेंट स्पाम स्कुर है जो कि हार्डली मेटर करता है तो हमारा डॉट एडियू डोमेन है यह और इस पर बैक लिंक बनाने का प्रोसीजर जब वो थोड़ा सा ट्रिकी है तो आपको क्या करना है आपको इस तर //signups.php इस लिंक को आपको ओपन करना है और आपके सामने जो है यह यह säga signup का फॉर्म ओऽ जाएगा और फिर हम अपना यहाँ drei स्क्रीन नेंब फिल कर देंगे । यहां पे हमारा इत्रेस आ जाएगा और यहां पर पासवर्ड अपना फिल कर देंगे और I am not a robot पर click कर पर क्लिक कर देंगे तो अब हमारा यहाँ पर sign up हो चुका है sign up होने के साथ साथ आप यहाँ पर देख सकते है हमारा यहाँ पर login भी हो चुका है अब आपको क्या करना है जो आपका यूजर निम रिफिलेक्ट कर रहा है यहाँ पर आप click करेंगे और फिर आपको account information में जो यहाँ पर लिखा हुआ है other account info यहाँ पर आप click कर लेंगे यहाँ पर click करने के बाद अब आप अपना URL यहाँ पर post कर देंगे यहाँ पर आपने यूटिब चैनल के बाद लिंक पोस्ट कर दिया है और आप यहाँ पर अपने ब्लॉग का या वेपसेट का लिंक पोस्ट कर सकते हैं और फिर आपको यहाँ पर update info पे click कर देना है यहाँ पर देख सकते हैं मेरा URL यहाँ पर आचुक है अब आपने यहाँ पर यूरिल तो पोस्ट कर दिया है लेकिन इसका बैक लिंक आपने कैसे उठाना है इसका लाइव लिंक आप कैसे पिक करेंगे वह आपने क्या करना है यह जो कॉमोनिटी बना हुए कॉमोनिटी जो आपका section बना हुए यहाँ पर आपका find friends आ रहे है पर यहाँ पर आपका यूजर नेम यहाँ पर टाइप कर दिया और फिर मैं यहाँ पर एलेक्स पर क्लिक कर देती हूं और यह जो प्रोफाइल लिंक है इसको मैं ने कॉपई कर लिया और मैंने यहाँ पर notepad पर अब आप करके यहां पर यहां पर यही को ऐसे कर सक्रॉल करें, यहां पर आइडी आ रही है यहांप की आइडे यह आपके अकाउंट की आइडी है इसको आप कोपी और यहां पर यहां और यहां पे पेस्ट कर दीजे अब आप इस link को copy करेंगे और एक new tab open करेंगे और यहां पे paste कर देंगे अब आप यहां पे देख सकते हैं आप अपना live link यहां पे देख सकते हैं आपका जो URL वो यहां पे शो कर रहे है 93 domain authority पे आपको यहां पे backlink अचीव हो गया है और वह भी आपको do follow backlink मिले तो I wish I hope आपको यह जो backlink है काफी informative लगा होगा .edu domain पर आपको यह backlink मिले और domain authority भी कितना अच्छे spam score भी बिल्कुल भी नहीं है और do follow backlink है second website organic traffic आप यहां पर देख सकते हैं 2.4 million है जो कि मैं आपको HRF से show कर रही हूं और 72% traffic जो है यहां पर US से आ रहे है 9% traffic जो है यहां पर इंडिया से आ रहे है तो यहां पर भी profile create करके आपको backlink जरूर अचीव करना चाहिए और अगर मैं इसके domain rating की बात करते हूं domain rating आप यहां पर देख सकते है 90 है जो कि EHRF का SEO metric है और अगर हम इसके domain authority की बात करते है domain authority भी आप यहां पर देख सकते है 91 है spam score only 1% spam score है जो कि बिल्कुल भी matter नहीं करता है तो इसके लिए जब आपने इस website पर जब आपने backlink बनाना है इस .edu website पर जब भी आपने backlink बनाना है तो इसके लिए जो आपको form के लिए registration के लिए जो आपको link है वो इस तरह से आपको show होना चाहिए तो आप प्लीज इसको note down कर लिजिए fae.disability.illianus.edu slash accounts slash register slash तो आपको जो है यह जो लिंक है यह आपको इस तरह से टाइप कर लेने अपने address पर पर यह देखे मैंने यहाँ पर वीडियो को pause किया हुआ है तो आप इसको easily know down कर लिजे और इसको आप इसी तरह से open कर लेना और फिर आपके सामने जो है इस तरह से registration का form open हो जाएगा आपको यहाँ पर अपना account register कर लेना है यहाँ पर पासवर्ड डाल दिये submit step 1 यहाँ पर आप देख सकते है हमारा जो account है यहाँ पर create हो चुक है तो इन्होंने हमें एक confirmation email बेजाए उस email को हम verify कर लेंगे verification email हम achieve हो गया है receive हो गया है अब हम इस पर click कर लिया है और आप यहाँ पर देख सकते हैं हमने इस पर click कर लिया है अब हम यहाँ पर login कर लेंगे अपने account पर login हमने कर लिया है तो इस तरह से आप यहाँ पर देख सकते हैं कुछ इस तरह से हमारा जो dashboard हो open हो जाएगा और फिर आपको यहाँ पर अपनी website का link यह अपने blog का link डाल देना है मैंने अपने यहाँ यूट्यूब चैनल का link डाल दिये यूट्यूब चैनल का link डाल दिये और यहाँ पर जो है हम अपना एक title post कर देंगे तो मैंने इसको copy कर लिया है और यहाँ पर मैंने paste कर दिया है और फिर हम यहाँ पर evaluate पर क्लिक कर देंगे evaluate पर क्लिक करने के बाद अब हमें यहाँ पर my account पर क्लिक कर लेना है my account पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर update profile पर क्लिक कर लेने और यहाँ पर यह सारा कुछ आपके इसी तरह से रहेगा update profile और फिर आपको यहाँ पर और अब यहाँ पर देख सकते हैं आपका यहाँ पर backlink ready है यहाँ पर लिंग करेंगे तो यहाँ पर आपका जो लिंक है यह इस तरह से शूर करेगा और अगर में do follow-neal follow check करते हैं आप यहाँ पर देख सकते हैं Moder बाक यहाँ पर दो tutorial यहाँ पर नाइट reportedly है तो बैक लिंक मिल जाएगा थर्ड वेपसेट भी मारे .edu वेपसेट है इसका डूमेन अथरट भी आप देख सकते हैं 91 है इसका नेम आप ध्यान से no down कर लीजिए my friends numberfields.asu.edu slash numberfields.signup.php और यहां पर आपको ध्यान रखना है जो यह numberfields है इसका n और f जो आपको caps में रखना है तब ही आपका url open होगा नहीं तो यह url आपका नहीं open होगा तो इसको बिल्कुल as it is आपको type करना है इसलिए मैं इस पर जादा time लगा रही हूँ तो आप इस url को ध्यान से no down कर लीजिए my friends मैं दुबारा से repeat कर देती हूँ numberfields.asu.edu slash numberfields इसमें आपको n और f caps में रखना है slash signup.php और इस तरह से आपका जो है फॉर्म open हो जाएगा और फिर आपको यहाँ पर जो है अपना इस फॉर्म को फिल कर लेना है I am not a robot पर क्लिक कर देना है और join पर क्लिक कर देना है तो इस तरह से आप देख सकते हैं आपका यहाँ पर account create हो जाएगा और फिर आपको यहाँ पर अपने यूजर नेम पर क्लिक करना है थेकर देन अगें आपको यहाँ पर other account info पर यहाँ पर अपको अपना यूरल पेस्ट कर देना है यहाँ पर आपको अपना country select कर लेना है और यहाँ पर अपना zip code भी डाल सकते है postal code और update info पर आप click कर देंगे और फिर आपको क्या करना है आपको यहाँ पर find friends में जाना है और यहाँ पर आपको यह भी एक यहाँ पर एक profile को open कर लेंगे ठीक है इस profile का link मैंने next tab में रख लिया है और इसको फिर हम back कर देंगे और यहाँ पर जहाँ पर आपका यह पर यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर लिंक आड़क हुआ है इसको आप scroll down करके यहाँ पर जो आपका idea इसको copy करके और यहाँ पर आप paste कर देंगे enter प्रेस कर देंगे और अब आप यहाँ पर देख सकते हैं आपका जो यह link है यहाँ पर show कर रहा है और यह आपका back link बन चुक है और do follow no follow देखते हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं आपका यह 100% do follow back link आपको यहाँ पर अचीव हो गया है यह सारे यह तीनों की तीनों back links जाएं यह तीनों back links आपको थोड़े time के बाद HRF पर भी और Same Rush पर भी आपको वहाँ पर crawl हो जाएंगे और कोई भी problem नहीं आएगी तो इस तरह से आप इन back links को बनाएए और कोशिश किया कीजिए कि आप थोड़ा सा अपना email id को change कर लिया करो क्योंकि कहीं पर क्या होता है कि अगर आपकी email id जो है वो suspend हो जाती है यह होते हैं फिर वो सारे के सारे आपके blacklist हो जाते हैं तो करके कुछ time के बाद आप अपनी email id ज़रूर चेंज कर लिया को especially जिससे आप अपने backlinks बनाते है फूर्थ website का domain authority अब देख सकते है 93 यह spam score इसका 5% spam score है लेकिन यह इतना matter में ही करता है .edu website पर आपको फूर्थ backlink मिलने जा रहा है तो इस पर backlink बनाने का procedure बहुत simple है राइट-hand side पर आपको यहां पर प्रोफाइल आइकन जैसा दिख रहा होगा और साथ में आपको drop down दिख रहा होगा और फिर आपको sign up option highlight हो जाएगा यहां पर आप अपना email address डाल देंगे और आप sign up पे click कर देंगे फिर आपका यहां पे capture जो है activate हो जाएगा और फिर आप sign up पे click करके यहां पर अपना account create कर लेंगे तो account हमारा यहां पर create हो चुक है और इसका verification का email भी हमारे email में आ चुक है inbox में आ चुक है हमने इस पर click कर दिया है email confirm हो रहा है अब हम आगे यहां पर अपना pull name यहां पर डाल देंगे और यहां पर हमारा password आ जाएगा नेक्स्ट कर देंगे और आप यहां पर देख सकते हैं हमारा जो account है वो ready हो चुक है और आप यहां पर profile पर click कर लेंगे और इसको edit पर click कर देंगे यहां पर अपने website का link add कर देंगे यह आप अपने blog का link कर देंगे YouTube चैनल के लिए backlinks बना रहे हैं तो YouTube चैनल का link का जाएगा और यहां पर आप अपना title या चोटा सा blog भी post कर सकते हैं यहां पर 1000 characters तक option है तो मैं यहां पर अपना यह blog पोस्ट कर देती हूं तो मेरा blog भी यहां पर पोस्ट होगे it means 500 words तक आपका यहां पर blog add कर सकते हैं फिर आपको यहां पर save पर click कर दे रहे हैं और आप यहां पर देख सकते हैं यहां पर लिंक यहां पर आ चुक है और हमारा आप यहां पर देख सकते हैं 100% do follow backlink हमें यहां पर अचीव हूँ है यहां पर भी अपना backlink जरूर बनाईएगा और आप इस website को और अच्छे से explore कर सकते हैं जब आप इसके home page पे click करेंगे home page पे click करने के बाद आप यहां पर देख सकते हैं यहां पर post create करने का option भी है यहां पर कोई channel select करना होता है then title यहां पर article आप create कर सकते हैं तो यहां पर options है यहां पर link share हो सकता है short post बना सकते है article with link भी यहां पर आपका create हो जाएगा तो यहां पर multiple options है आप इसको जो है बहुत genuine भी ऐसे use कीजेगा तो definitely आपका link जो है यहां पर live रहेगा तो I hope आपको यह जो website है यह भी काफी informative लगी होगी